यहाँ से इस साइड से हम तुरपाई करते हैं, लेकिन इसमें यहाँ से ये आप देख सकते हैं तुरपाई हमने नहीं की हुई है बिल्कुल भी। और यहाँ से ये देखिए, ये बिल्कुल खुला हुआ भी नहीं है। हेलो एवरीवन, वेलकम है आपका आपके अपने चैनल पर। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में ये देखिए, ये मैंने एक कुर्ती स्टिच की है और इस पर ये Slits पर पाइपिंग लगाई है। और ये देखिए आप कितनी फिनिशिंग के साथ हमारी ये पाइपिंग जो इसमें लगी है। तो एक ट्रिक मैं आपको बताऊंगी, बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है और जो है दिखने में भी बहुत ही अच्छी हमारी पाइपिंग लगेगी अगर हम इस तरीके से लगाएंगे तो। और ये देखिए इस साइड ये मैं आपको दिखा रही हूँ, तो यहाँ पर ये देखिए जो इस साइड ये हमने ये पाइपिंग लगी हुई है हमारी, यहाँ से इस साइड से हम तुरपाई करते हैं, लेकिन इसमें यहाँ से ये आप देख सकते हैं तुरपाई हमने नहीं की हुई है बिल्कुल भी। और यहाँ से ये देखिए, ये बिल्कुल खुला हुआ भी नहीं है, ठीक है। और हमने यहाँ से तुरपाई भी नहीं की है। और दिखने में इस तरीके से अगर हम फोल्ड करते हैं Slits को तो बहुत ही अच्छी लगती है हमारी कुर्ती दिखने में। तो बहुत ही आसान तरीका है। शॉर्ट वीडियो मैंने इस पर ये डाली हुई है, तो मुझे कमेंट आया था, मैंने पहले डाली थी शॉर्ट वीडियो इसकी कि आप लॉन्ग वीडियो बनाइए, तो इसलिए मैंने ये लॉन्ग वीडियो बनाई है। मुझे टाइम नहीं लग रहा था बनाने का। और आप देख सकते हैं कितनी फिनिशिंग यहाँ पर आई है Slits में। और इस तरीके से अगर हम फोल्ड करते हैं तो बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आती है हमारे Slits में। और दिखने में ये आप देख सकते हैं कितने सुंदर लगते हैं, ठीक है। यानी कि दोनों साइड ये देखिए इस तरीके से हमारी पाइपिंग दिखेंगी, ये आप देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो।
तो ये देखिए इस तरीके से मैंने ये यहाँ पर पाइपिंग लगा ली है, सिंगल सिलाई लगा के। जो हम टॉप स्टिच लगाते हैं इस पर वो हमने नहीं लगानी है, वो हमने बाद में लगानी है, ठीक है। इस तरीके से आपने पाइपिंग लगा लेनी है, नीचे से फोल्ड पहले नहीं करना है। फोल्ड हमने जो घेरा फोल्ड करते हैं हम लेंथ के अकॉर्डिंग, वो हम यहाँ पर अब फोल्ड करेंगे। देखिए मार्क हम लगा लेंगे जितनी लेंथ आपने अपनी कुर्ती की रखनी है, और वहाँ से देखिए उल्टी साइड हमने इस तरीके से इसको रखना है। ये आप एक बार देख लीजिए दोबारा से वीडियो को पीछे करके कि हमने कपड़े को किस तरीके से फोल्ड किया है, ठीक है। बस यही ध्यान रखना है हमने इसमें। और हाफ इंच फिर कपड़े को हमने अंदर की साइड इसमें फोल्ड कर देना है। और यहाँ से जो ये सिलाई हम लगाएंगे, जो पाइपिंग है हमारी, बिल्कुल इसके ऊपर ही लगाएंगे। जो हमारी पाइपिंग वाली सिलाई इसमें लगी हुई है आपको नज़र आएगी, तो उसी सिलाई के ऊपर हम ये सिलाई लगाएंगे और अच्छे से पक्का करके सिलाई को लगाएंगे।
ठीक है? तो एक्स्ट्रा धागे यहाँ पर ये कट कर देंगे और बिल्कुल ही इजी तरीका है ये देखिए। अब इस तरीके से इसको सीधा कर लेंगे, ये देखिए, ठीक है? और अब यह आप यहाँ पर देख सकते हैं जो पाइपिंग है वो हमारी बिल्कुल फिनिशिंग के साथ यहाँ पर बाहर की साइड नज़र आ रही है। अगर आपकी पाइपिंग बाहर की साइड नज़र नहीं आ रही है तो आपकी जो है ये सिलाई फिनिशिंग से नहीं लगी है, ठीक है? तो आप चेक कर लीजिए। तो यहाँ पर ये देखिए, अब देखिए जो नीचे की साइड हमारा ये फोल्डिंग का कपड़ा है, अब हम इसको इस तरीके से फोल्ड कर देंगे और यहाँ पर कच्ची सिलाई लगा देंगे और बाद में तुरपाई कर लेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये मैंने इस तरीके से फोल्ड कर दिया है। तो इसी तरीके से हम बाकी जो हमारे कॉर्नर हैं उनको भी फोल्ड कर लेंगे। Thanks for watching.